हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं दस माँ बाद मारवाट जंक्शन पहुची रानकपूर एक्सप्रेस का नगरवासियो और सामाजिक संगडरों ने किया भविस्वागत कोरोना संक्रमन के बाद 22 माँच 2020 से संपूर्न भारत में लॉक्टाउन के बाद बंद हुई रेल गाडियों के बाद पुन्ह संचालित हुई श्री साई दर्शन सेवा संथा के अद्यक्ष दिवेंदर सिंग मीना के नेतरुत्त में किया गया इस मोगे पर लोको पाइलेट जीवा भाई सहायक लोको पाइलेट विरेंदर सिंग चोहान और गार्ट आबित खान का साफा माला पहना कर मीठा मोकर स्वागत किया गया गौर तलब रहे कि रणकपूर एक्सप्रेस को जोदपूर संभाग की सबसे महत्पपूर्न यातरी ट्रेन मानी जाती है जिसमें सेकडो की तादात में आसपाँ शेत्र के यातरी सफर करते हैं इस फेन के आरम होचाने से जोदपुर संभाग के निवासियों ने रेल मंत्री पियुश गोईल का आधार व्यत्त किया देवेंदर सिंग मीना ने मीडिया को बताया कि रेल गाड़ी के पहुचने पर खुशियान तो बहुत मनाए गई पर दो इस रेल गाड़ी का समय परिवर्तन होने से देनिक अपडाउनर व्यापार से जुड़े याद्री परिशान हो रहे है मीना ने बताया इस रेल गाड़ी का समय पुन्धपूर्व संचालित समय के अनुसार अपडाउन के रूप में संचालित किया जाए जिसे कि मारवाट शेत्र के रेल ग्यादरियों को पहले जैसा लाब मिल सकेगा इस मौके पर स्राई संक्ता सदस्यों सहित सैक्डो नगरवासी उपसित थे जागरुप टिपिकले सोज़त से बाबुलार पवार की रिपोर्ट